UP police constable का आज का '2nd shift का पेपर हो चुका है। इस वीडियो में हम लोग Reasoning के सारे क्वेश्चन देखेंगे जो कि आज के पेपर में आपके पूछे गए हैं। वीडियो शुरू करने से पहले आप लोगों से एक बात कहूँगा, जो लोग नए हैं तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। चलिए स्टार्ट कर। तो देखिए, पहला क्वेश्चन आज के सेशन में Reasoning का है। निम्नलिखित में से कौन सा आरेख परीक्षा, प्रश्न और अभ्यास के बीच के संबंध को अच्छे ढंग से दर्शाता है? देखिए, एक परीक्षा होती है और परीक्षा में आपके क्या आते हैं, प्रश्न आते हैं, और अभ्यास जो होती है वो आपकी दूसरी चीज़ हो जाएगी। तो ऐसा आपका वेन डायग्राम बनेगा। तो ये वेन डायग्राम किस में बन रहा है, ऑप्शन डी में। तो option D is right answer. अगला, यदि आप एवरेस्ट के अक्षरों को वर्णानुक्रम में व्यवस्थित किया जाए तो आप दूसरे, तो शब्द के दूसरे अक्षर से दाएँ से दूसरा अक्षर कौन सा होगा? तो सेट कर लेते हैं वर्णमाला क्रम के अनुसार। Everest, E B E R E S T. Okay, तो वर्णमाला क्रम के अनुसार सबसे पहले आपका अक्षर कौन सा आएगा? आपका सबसे पहला अक्षर आएगा ई। ई कितने बार है? तीन बार, तो लिख लेते हैं। उसके बाद आपका कौन सा आएगा? आर आएगा, आर, फिर आएगा एस, फिर आएगा टी, फिर आएगा वी। ये सेट कर लिया हम लोगों ने शब्द। अब पूछता है दूसरे शब्द के दूसरे अक्षर से, शब्द के दूसरे अक्षर से, दूसरा अक्षर आपका यहाँ पर ई बन रहा है, दूसरे अक्षर से दाएँ, तो दूसरे अक्षर से दाएँ, इसके दाएँ क्या हो जाएगा? दाएँ से दूसरा अक्षर कौन सा होगा? दाएँ से दूसरा अक्षर आपका आप कौन सा निकल रहा है? आर। आर नहीं निकलेगा। अगर देखा जाए तो आप अपने आप को यहाँ खड़ा करके देख लीजिए, दाएँ से दूसरा अक्षर आपका क्या निकला? ई। तो आपका आंसर क्या हो जाएगा? Option B. अगला, यदि आप दस मीटर उत्तर की ओर चलें, मान लेते हैं ये स्टार्टिंग पॉइंट है और दस मीटर उत्तर दिशा होती है ऊपर की ओर, कितना चलता है? दस मीटर। फिर एक सौ अस्सी डिग्री दाईं ओर मुड़ें तो आप किस दिशा में जाएंगे? तो यहाँ से एक सौ अस्सी डिग्री घूमना है, तो एक बना लेते हैं डायग्राम। तो इस एक सौ अस्सी डिग्री घूमना है दाईं ओर, दाएं आपका इधर की तरफ होगा आपका, तो नब्बे डिग्री ये हो जाएगा, नब्बे डिग्री ये हो जाएगा। तो कहाँ दिशा हो जाएगी? नीचे की तरफ। कौन सी हो जाएगी दिशा? दक्षिण की ओर घूमेगा। तो आपका जो मुंह होगा, या आप कह सकते हैं कौन सी दिशा में जाएंगे? दक्षिण में। तो option B is right answer. अगला देखिए क्वेश्चन क्या है, प्रश्न चिन्ह के स्थान पर उत्तर आकृतियों में से उचित आकृति चुनें। तो पहले फिगर में देखिए आधा सर्किल है, आधा सर्किल जो है देखिए दूसरे फिगर में नीचे आ गया, और फिर पूरा सर्किल बन के ऊपर वाला जो खाली जगह थी जो था नहीं उसमें ब्लैक कर दिया। यही तरीका हम लोग इसमें लगाएंगे तीसरे में। जो आपका ये तीसरे वाले में फिगर ये उल्टा हो जाएगा, नीचे की तरफ आ जाएगा। तो बना देते हैं।
ऐसे। अब ऊपर जो खाली जगह है उसमें भी यही आकृति बना देते हैं, तो कैसे बनेगी? तो ऊपर जाएंगे ऐसे, फिर ऐसे, फिर ऐसे। इसको हम लोग ब्लैक कलर से कर देंगे। तो ये फिगर किस में बन रहा है? तो इसमें आपका हो जाएगा answer option A, option A is right answer. अगला है वह विकल्प ज्ञात कीजिए जो प्रश्न चिन्ह के स्थान पर आएगा। तो देखिए 16 से 7 बनने में जो तरीका लगेगा वही तरीका आगे 36 के लिए लगाएंगे। तो देखिए 16 के दोनों डिजिट को जोड़ देते हैं तो वन प्लस सिक्स कितना आ जाएगा 7। 36 के दोनों डिजिट को योग कर देते हैं तो थ्री प्लस सिक्स बराबर नाइन। तो आपका आंसर हो जाएगा option A, option A is right answer. अगला है श्रृंखला में लुप्त संख्याएं ए एंड बी ज्ञात करें और बी माइनस ए का मान ज्ञात करें। तो देखिए इक्यावन से सत्तावन बनाया आपका क्या हुआ, छः जुड़ रहा है। सत्तावन से तिरसठ बनाया आपका छः जुड़ रहा है। सभी में छः छः जुड़ रहा है तो आगे भी छः जुड़ेगा। तिरसठ में आप छः जोड़ेंगे तो आपका ए की जगह कितना आ जाएगा, उनहत्तर आ जाएगा। अब यहाँ पर ए की जगह उनहत्तर आ गया। अब देखिए उनहत्तर से पचहत्तर बनाया कितना जोड़ा छः, पचहत्तर से इक्यासी बनाया कितना जोड़ा छः, तो इसमें भी छः जुड़ रहा है। तो इक्यासी में भी छः जोड़ेंगे तो आपका बी बराबर कितना आ जाएगा सत्तासी। तो बी माइनस ए का मान बता-, बताना है, तो B minus A is equal to क्या आ जाएगा सत्तासी माइनस उनहत्तर। ओके, तो कितना आपका यहाँ से आंसर बनेगा, यहाँ से आंसर बन जाएगा उन देखिए सत्तासी में से उनहत्तर जाएगा तो कितना बचेगा, तो देखिए सत्रह ये हो गया और एक ये हो गया, अठारह आपका राइट आंसर हो जाएगा। अठारह किस में आ रहा है, ऑप्शन डी में आ रहा है, तो option D is right answer. अगला इस श्रृंखला में आगे क्या आएगा, तो हम लोग सबसे पहले सभी के अल्फ़ाबेट कोड लिख लेते हैं। जेड का छः छब्बीस होता है, डब्लू का होता है तेईस, आर का होता है अट्ठारह, के का होता है ग्यारह। तो देखिए जेड से डब्लू बना रहे हैं या छब्बीस से तेईस बना रहे हैं तो आपका तीन घट रहा है। अब छब्बीस से अठारह बना रहे हैं, सॉरी तेईस से अठारह बना रहे हैं तो पाँच घट रहा है, और अठारह से आप ग्यारह बना रहे हैं तो आपका सात घट रहा है। तो एक सीरीज चल रही है, देखिए तीन और पाँच के बीच डिफरेंस है दो का, पाँच और सात के बीच है दो का, तो आगे भी दो का होगा तो नौ हो जाएगा, माइनस का नौ, तो ग्यारह में से नौ घटाएंगे तो आपका कितना बचेगा दो। दो किसका होता है, बी का होता है, तो आपका आंसर क्या हो जाएगा ऑप्शन बी। अगला है श्रृंखला में लुप्त संख्याएं ए एंड बी ज्ञात करना है और बी माइनस ए का मान ज्ञात करना है। तो देखिए एक सौ तैंतालीस सॉरी एक सौ तेईस से एक सौ अड़तालीस बनाया तो आपका कितना घट रहा है, तेईस दूनी छियालीस, मतलब पच्चीस आपका जुड़ रहा है यहाँ पर।
अब देखिए एक सौ अट्ठानवे से दो सौ तेईस बनाया तो भी ये यहाँ पर पच्चीस जुड़ रहा है, तो एक सीरीज़ मिल गई पच्चीस पच्चीस की, मतलब सभी में पच्चीस ही पच्चीस जुड़ेगा। तो ए निकालने के लिए एक सौ अड़तालीस में हम लोग पच्चीस जोड़ देते हैं, तो आठ पाँच तेरह के तीन हासिल लगा एक, पाँच दो सात, एक सौ तिहत्तर आ जाएगा ए की वैल्यू। अब देखिए यहाँ से बी निकालेंगे तो दो सौ तेईस में भी पच्चीस जोड़ देते हैं, तो दो सौ तेईस, तेईस उन्नीस छियालीस, दो सौ छियालीस, दो सौ सैंतालीस, बी की वैल्यू क्या आ जाएगी दो फोर सात। तो बी माइनस ए की वैल्यू निकालनी है, बी माइनस ए, तो हम लोग घटा देंगे दो सौ सैंतालीस में से एक सौ तिहत्तर घटा देंगे, तो घटाने पर सात में से देखिए तीन गया तो चार आया, और चौदह में से सात जाएगा तो आपका सात आ जाएगा, तो आपका आंसर आ जाएगा चौहत्तर। चौहत्तर आ रहा है आपका कहीं, चौहत्तर तो नहीं मिल रहा है भैया, तो थोड़ा सा वेट कीजिएगा, दोबारा से करते हैं क्वेश्चन को। तो देखिए एक सौ तेईस से एक सौ अड़तालीस बना रहे तो यहाँ पर पच्चीस जुड़ रहा है, एक सौ अट्ठानवे से दो सौ तेईस बना रहे तो वो भी पच्चीस जुड़ रहा है, मतलब सभी में पच्चीस पच्चीस। तो एक सौ ए निकालने के लिए एक सौ अड़तालीस में भी पच्चीस को जोड़ते हैं, आठ पाँच तेरह के तीन हासिल लगा एक, पाँच दो सात, एक सौ तिहत्तर, तो ए बराबर आ गया। अब बी निकालने के लिए दो सौ तेईस में भी पच्चीस को ऐड करेंगे, जोड़ देते हैं आठ चार एक, तो बी बराबर आपका एक सौ अड़तालीस आ रहा है गाइस, मैंने एक सौ सैंतालीस लिख दिया था, तो बी माइनस ए की वैल्यू यहाँ से निकाल सकते हैं। एक सौ तिहत्तर में ए की वैल्यू आपकी कितनी निकली गाइस, एक सौ तिहत्तर निकली है आपकी। तो यहाँ पर बी की वैल्यू दो सौ अड़तालीस आ रही है, दो सौ अड़तालीस, थोड़ा सा कन्फ्यूजन हो गया सॉरी, दो सौ अड़तालीस में एक सौ तिहत्तर घटाते हैं, ओके, आठ में से तीन जाएगा पाँच, चौदह में से सात जाएगा तो सात, तो पचहत्तर आपका राइट आंसर हो जाएगा, तो option D is right answer. अगला वह विकल्प ज्ञात कीजिए जो प्रश्न चिन्ह के स्थान पर आएगा। तो देखिए एक सौ अड़तीस से जो अठारह की घात तीन बनने में लगेगा वही तरीका आगे अप्लाई करेंगे। तो क्या करते हैं, एक सौ अड़तीस के देख लेते हैं। एक सौ अड़तीस से हमें बनाना है अठारह की घात तीन, तो देखिए एक सौ अड़तीस के पहले और तीसरे डिजिट को उठा लेते हैं, अठारह बन गया, और बीच वाले डिजिट का हम लोग क्या कर देंगे, क्यूब लगा दिया। ओके, यही तरीका सात सौ तेईस के लिए करेंगे, तो सात सौ तेईस पहले और तीसरे डिजिट को उठा लेंगे तो ते सात और तीन तिहत्तर, और बीच वाले डिजिट को ऊपर कर देंगे तो तिहत्तर की घात दो आपका राइट आंसर हो जाएगा। तो option C is right answer. अगला निम्नलिखित में से किस शब्द के अक्षर अंग्रेजी वर्णमाला क्रम में है? तो देखिए ऑप्शन ए चेक करते हैं, सभी के दो दो अल्फ़ाबेट उठाते हैं, वर्णमाला क्रम में है सभी, ये देखते हैं। देखिए डब्लू का होता है तेईस, ओ का होता है पंद्रह, तो ये तो नहीं है आपका। फिर डी, डी का होता है आठ, आर का होता है अट्ठारह, आई का होता है नौ, तो ये भी नहीं है। ऑप्शन सी चेक करते हैं, एस का होता है उन्नीस, डब्लू का होता है तेईस, फिर देखिए आई आ गया, तो ये भी नहीं है। तो आपका राइट आंसर बनेगा ऑलमोस्ट।
ए का होता है एक, एल का होता है बारह, एम का होता है तेरह, ओ का होता है पंद्रह, एस का होता है उन्नीस और टी का होता है बीस। तो सभी वर्णमाला क्रम में आ रहे हैं, तो option D is right answer. अब देखिए अगला क्वेश्चन है, ए बी सी का संबंध है जेड बाई एक्स से, तो आगे का निकालना है। वैसे ही ऑप्शन चुनना है जो तरीका आपका ए बी सी से जेड बाई एक्स बनने में लगेगा। ओके, तो ए बी सी से लिख लेते हैं, ए बी सी से क्या बनना है, जेड बाई एक्स। तो ये सभी क्या हैं, विपरीत वर्ण हैं, विपरीत अल्फ़ाबेट हैं। बी का विपरीत अल्फ़ाबेट वाई, सी का होता है एक्स। तो ऐसे ही ऑप्शन हमें लेना है जिसमें सभी विपरीत वर्ण लिखे हुए हैं। देखिए ऑप्शन ए चेक करते हैं, सी का ए होता है एक्स, वो बिल्कुल सही, बी का होता है बाई, लेकिन यहाँ पर लिखा हुआ है जेड, तो ये कट हो जाएगा। ऑप्शन बी चेक करते हैं, बी का होता है बाई, ये सही है, सी का होता है एक्स, ये भी सही है, डी का होता है डब्लू, बिल्कुल सही है। तो ऑप्शन बी आपका राइट आंसर हो जाएगा, तो option B is right answer. अगला है ए एंड we का मतलब A square plus B plus one और ए डॉलर वी का मतलब ए प्लस बी का whole square, sorry A plus B square plus two. तो four dollar three and two का मान ज्ञात करना, लिख लेते हैं four dollar three and two, इसकी वैल्यू बतानी है, कर लेते हैं। तो फोर है आपका अंदर है छोटे कोष्टक के अंदर फोर डॉलर थ्री। तो देखिए ए डॉलर बी का मान क्या है, A A plus B square plus two, A की जगह है चार, बी की जगह हो जाएगा तीन। तो लिख लेते हैं चार प्लस बी स्क्वायर मतलब बी मतलब तीन का स्क्वायर प्लस दो, ये हो गया। फिर है एंड, एंड का मतलब आगे एंड दिया हुआ है देखिए क्वेश्चन में जो पूछा गया एंड टू, तो लिख लेते हैं एंड टू। इसको सॉल्व करते हैं, four plus nine plus two और एंड टू, तो यहाँ से आपका क्या निकलेगा, नौ चार तेरह, तेरह दो पंद्रह, तो ये आ रहा है पंद्रह डॉलर एंड टू। अब देखिए एंड टू मतलब ए एंड बी का मतलब क्या है, सॉरी आगे दिखा, ए एंड बी का मतलब क्या है, A square plus B plus one, A की वैल्यू क्या है पंद्रह, पंद्रह का स्क्वायर प्लस बी मतलब दो प्लस एक, ये आ रहा है आपका। तो दो सौ पच्चीस प्लस दो प्लस एक, दो सौ सत्ताईस प्लस एक, दो सौ अट्ठाईस, तो option B is right answer. अगला है उत्तर पूरब दिशा की ओर चलने वाला व्यक्ति अपना दाहिना हाथ किस दिशा में देखता है। उत्तर पूरब दिशा आपकी कहाँ पर होती है, उत्तर दिशा होती है यहाँ पर, ये होती है आपकी ए जहाँ पे लिख रहे हैं ये होती है उत्तर प्रदेश, उत्तर पूरब दिशा। तो दाहिना हाथ किस दिशा में देखता है, तो यहाँ पर आप खड़े हैं तो दाहिना हाथ आपका इधर होगा, तो पूरब की ओर देखता है, सॉरी कहाँ पे देखता है, नीचे की तरफ देखेगा।
तो उत्तर पूरब की ओर ओर ही देखेगा। तो option A is right answer. अगला है, यदि पचानवे चार सौ चौहत्तर को F V A D A के रूप में लिखा जाता है तो छियानवे चार सौ सत्तावन को कैसे लिखा जाएगा? तो लिख लेते हैं नौ पाँच नंबर लिख लेते हैं, नौ पाँच चार सात चार नंबर लिख लिया हम लोगों ने। अब इनके अल्फ़ाबेट लिख लेते हैं, एफ है, फिर है वी है, फिर है ए, फिर है डी, फिर ए, ये आपका आ रहा है। तो यहाँ पर देखिए, तो ये नंबर हो गए। तो हमसे पूछा जा रहा है छियानवे चार सौ सत्तावन का कोड क्या होगा। तो नौ का देखिए पीछे क्या लिख रहे हैं, एफ, तो नौ के नीचे एफ लिख देते हैं। फिर है छः, छः को देखिए पीछे कहीं है तो छः आपका कहीं पर कहीं पर भी नहीं आ रहा। तो इसमें तरीका दूसरा लगाते हैं, पचानवे चार सौ चौहत्तर को क्या लिख रहे हैं, F B A D A. इनके एक्चुअल में अल्फ़ाबेट कोड लिख लेते हैं। एफ का होता है छः, वी का होता है दो, ए का होता है एक, डी का होता है चार, ए का होता है एक। तो देखिए नौ से छः बन रहा है तो आपका क्या हो रहा है, तीन जुड़ रहा है, सॉरी तीन घट रहा है आपका, नौ से छः बन रहा है, पाँच से दो बन रहा है तीन घट रहा है, चार से एक बन रहा है तीन घट रहा है, और सात से चार बन रहा है तो तीन घट रहा है, और चार से एक बन रहा है तीन घट रहा है, मतलब तीन तीन घट रहा है। तो यही तरीका इसमें लगाएंगे, नौ में तीन घटाएंगे तो आपका आ जाएगा छः, छः में तीन घटाएंगे आप आ जाएगा तीन, और चार में तीन घटाएंगे तो आ जाएगा एक, पाँच में तीन घटाएंगे तो आप जगह आ जाएगा दो, और सात में तीन घटाएंगे तो आ जाएगा चार। इनके अल्फ़ाबेट लिख लेते हैं। छः किसका होता है, एफ का, तीन होता है सी का, एक होता है ए का, दो होता है बी का, चार होता है डी का। तो F C A B D आपका राइट आंसर हो जाएगा। तो option B is right answer. अगला है, एक व्यक्ति दक्षिण पूरब की ओर मुंह करके, दक्षिण पूरब दिशा आपकी कहाँ होती है, तो बना लेते हैं। दक्षिण पूरब जो दिशा होती है वो आपकी इधर होती है, ये जहाँ पे ए पॉइंट लिख रहे हैं, ए पॉइंट पे है आपका। दक्षिण पूरब की ओर मुंह करके वामावर्त दिशा में 90 डिग्री के तीन चक्कर लगाता है। वामावर्त दिशा मतलब घड़ी की विपरीत दिशा, एंटी क्लॉकवाइज। तो 90 डिग्री के तीन चक्कर लगाता है। तो 90 डिग्री देखिए बनाते हैं, बीच में हम लोग ये कर देते हैं दिशाएं। तो 90 डिग्री ये घुमा, फिर 90 डिग्री ये घुमा, फिर 90 डिग्री ये घुमा, तीन चक्कर लगा लिए। तो यहाँ पर आ गया, बी पर आ गया। आगे कहता है और फिर दक्षिणावर्त दिशा में 45 डिग्री के दो चक्कर लगाता है, मतलब घड़ी की दिशा में 45 डिग्री के दो चक्कर लगाता है, दो चक्कर, 45 डिग्री है, 45 डिग्री है। तो अब यहाँ पर सी पर आ गया बंदा, उसके संदर्भ में उसका दाहिना हाथ आप किस दिशा में, तो यहाँ यहाँ पर आप खड़े हैं तो दाहिना आपका इधर होगा, तो कौन सी दिशा में जा रहा है दाहिना हाथ, सी पर हैं आप, तो आपके कौन सी दिशा में आपका दाहिना हाथ जा रहा है? तो आपका जा रहा है उत्तर पूरब में, यहाँ पर आ रहा है उत्तर पूरब में, लेकिन उत्तर आना चाहिए, लेकिन यहाँ पर उत्तर पूरब है तो आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। अगला है छत्तीस कमा चौवन कमा चौहत्तर छियानवे एक सौ बीस, आगे क्या आएगा तो कर लेते हैं हम लोग। तो देखिए छत्तीस से चौवन बना रहे हैं तो आपका कितना जुड़ रहा है, अट्ठारह जुड़ रहा है। चौवन से चौहत्तर बना रहे हैं तब आपका कितना जुड़ रहा है, बीस जुड़ रहा है। और चौहत्तर से छियानवे बना रहे हैं तो आपका कितना जुड़ रहा है गाइस, बाईस जुड़ रहा है। और छियानवे से एक सौ बीस बना रहे हैं तो आपका चौबीस जुड़ रहा है। अब देखिए अठारह और बीस के बीच डिफरेंस है दो का, बीस और बाईस के बीच है दो का, बाईस और चौबीस के बीच डिफरेंस है दो का, तो आगे भी दो का होगा तो यहाँ पर आ जाएगा छब्बीस। इस छब्बीस को एक सौ बीस में जोड़ देते हैं तो आपका आंसर आ जाता है, तो कितना आएगा एक सौ छियालीस, तो option D is right answer. अगला, यदि मैंगो को अस्सी चार सौ पंद्रह के रूप में कोडित किया गया है तो निम्नलिखित में से किसका संख्यात्मक कोड इक्यासी पाँच सौ चार है? तो मैंगो के सारे अल्फ़ाबेट लिख लेते हैं, A M A N G O, इनके नंबर लिख लेते हैं। एम को लिख रहे हैं आठ, ए को क्या लिख रहे हैं जीरो, एन को लिख रहे हैं चार, जी को लिख रहे हैं एक और ओ को लिख रहे हैं पाँच। तो हमसे कोड पूछ रहे हैं इक्यासी पाँच सौ चार का कोड क्या होगा? तो इक्यासी आठ का कोड देखिए, एम आठ को क्या लिख रहे हैं एम, ए को क्या लिख रहे हैं देखिए एक को लिख रहे हैं जी, तो जी लिख दिया। अब है पाँच की बारी, पाँच देखिए किसको लिख रहे हैं ओ को, और जीरो अब जीरो को लिख रहे हैं ए, तो ए लिख दिया जीरो के नीचे। चार को क्या लिख रहे हैं, चार को लिख रहे हैं एन, तो एन लिख दिया। M G O A N, M G O A N, तो option C is right answer. अगला अठारह कामा चालीस कामा सत्तर कामा एक सौ आठ, आगे क्या आएगा कर लेते हैं। तो देखिए अठारह से चालीस बनाया, कितना जोड़ा बाईस जोड़ा, और सत्तर से सॉरी चालीस से सत्तर बनाया कितना जोड़ा तीस जोड़ा, और सत्तर से एक सौ आठ बनाया तो कितना जोड़ा अड़तीस। अब देखिए बाईस और तीस के बीच डिफरेंस है आठ का, तीस और अड़तीस के बीच है आठ का, तो आगे भी आठ का होगा। इस आठ को अड़तीस में जोड़ेंगे तो छियालीस आ जाएगा, और छियालीस को एक सौ आठ में जोड़ देंगे तो आपका आंसर आ जाएगा आठ छः चौदह के चार हासिल लगा एक पाँच, एक सौ चौवन आपका आंसर हो जाएगा। तो option D is right answer. अगला दिए गए विकल्पों में से बेजोड़ का चयन कीजिए। देखिए छः सौ बावन जो है आपकी क्या है, सम संख्या है, पाँच क्या है आपकी विषम संख्या है, पच्चीस जो है आपकी विषम संख्या है, और एक सौ पच्चीस भी आपकी विषम संख्या है।
तो सम संख्या आपकी ऑप्शन ए में आ रही, तो option A is right answer. अगला अनुक्रम में कौन सी संख्या प्रश्न चिन्ह को प्रतिस्थापित करेगी? कर लेते हैं गाइस, पाँच से बारह बना रहे हैं तो पाँच में दो का मल्टीप्लाई प्लस दो को जोड़ दिया। बारह से छब्बीस बना रहे हैं तो बारह में दो का मल्टीप्लाई प्लस दो को जोड़ दिया, बारह दूनी चौबीस प्लस दो छब्बीस। तो यही तरीका आगे भी अप्लाई करेंगे, छब्बीस में भी दो का मल्टीप्लाई करेंगे और दो को जोड़ देंगे तो छब्बीस दूनी बावन प्लस दो मतलब आपका राइट आंसर हो जाएगा चौवन। Option C is right answer. अगला देखिए क्वेश्चन क्या है, सादृश को पूरा कीजिए। आठ से दो सौ छप्पन बनाते हैं, कैसे बनेगा? तो देखिए आठ में दो का मल्टीप्लाई करते हैं पहले सोलह, और सोलह का स्क्वायर कर देते हैं तो हमें दो सौ छप्पन मिल जाता है। यही तरीका आगे लगाएंगे, सत्ताईस दूनी चौवन और चौवन का स्क्वायर कर देते हैं तो चौवन में चौवन का मल्टीप्लाई करके देखते हैं, चार चक्कू सोलह हासिल लगा एक, चार पंजे बीस और एक इक्कीस, फिर पाँच चक्कू बीस हासिल लगा दो, पचम पच्चीस सत्ताईस, छः ये हो गया, एक ये हो गया, नौ ये हो गया, दो, उनतीस सोलह आपका राइट आंसर बनेगा। उनतीस सोलह बन रहा है कहीं तो आपका कहीं नहीं आ रहा है, तो दूसरा तरीका लगाते हैं। तो इसमें दूसरा तरीका एक और लग रहा है, आठ दिया हुआ है, आठ का स्क्वायर कर देते हैं तो आपका चौंसठ आ जाता है, और चौंसठ में चार का मल्टीप्लाई करेंगे तो आपका मिल जाएगा दो सौ छप्पन। यही तरीका सत्ताईस के लिए लगाएंगे, सत्ताईस में दो का मल्टीप्लाई करेंगे तो चौवन, और चौवन में चार का गुणा कर देंगे क्योंकि ऊपर भी किया था, चार चक्कू सोलह हासिल लगाए, चार पंजे बीस और एक इक्कीस, दो सौ सोलह आपका राइट आंसर, तो option B is right answer. अगला देखिए क्वेश्चन आपका है, एक निश्चित कोड भाषा में कंप्यूटर को इसमें लिखा जाता है, इसके रूप में लिखा जाता है, तो लैपटॉप को कैसे लिखेंगे? तो कंप्यूटर के सारे अल्फ़ाबेट लिख लेते हैं, C O M P U T E R, इनके अल्फ़ाबेट कोड लिखते हैं। सी का कोड होता है तीन, ओ का होता है पंद्रह, एम का होता है तेरह, पी का होता है सोलह, यू का कितना होता है इक्कीस, टी का होता है बीस, ई का होता है पाँच, आर का होता है अठारह। इससे आपका क्या बन रहा है, D P N Q V U F S. इनके भी अल्फ़ाबेट कोड लिख लेते हैं। डी का कोड होता है चार, पी का होता है सोलह, एन का होता है चौदह, क्यू का होता है सत्रह, वी का कितना होता है बाईस, यू का कितना होता है इक्कीस, एफ का होता है छः, एस का होता है उन्नीस।
तो देखिए तीन से चार बन रहा है तो आपका एक जुड़ा, पंद्रह से सोलह बन रहा है एक जुड़ रहा है, तेरह से चौदह बन रहा है एक जुड़ रहा है, और सोलह से सत्रह बन रहा है एक जुड़ रहा है, इक्कीस से बाईस बना एक जुड़ा, बीस से इक्कीस बना एक जुड़ा, पाँच से छः बना एक जुड़ा और अठारह से उन्नीस बना एक जुड़ा। सभी में एक एक जुड़ा। यही तरीका लगाएंगे लैपटॉप के अल्फ़ाबेट कोड में। तो लैपटॉप के सारे अल्फ़ाबेट लिख लेते हैं, L A P T O P. इनके अल्फ़ाबेट कोड लिख लेते हैं। एल का कोड होता है बारह, ए का होता है एक, पी का होता है सोलह, टी का कितना होता है बीस, सी ओ का होता है पंद्रह और पी का होता है सोलह। प्रत्येक में एक एक जोड़ देंगे। बारह में एक जोड़ा तेरह, एक में एक जोड़ा दो, सोलह में एक जोड़ा सत्रह, बीस में एक जोड़ेंगे इक्कीस, पंद्रह में एक जोड़ेंगे सोलह, सोलह में एक जोड़ेंगे सत्रह। अब इनके अल्फ़ाबेट लिख लेते हैं। तेरह होता है एम का, दो होता है बी का, सत्रह होता है क्यू का, इक्कीस होता है यू का, सोलह होता है पी का और सत्रह होता है क्यू का। ये जो अल्फ़ाबेट मिला यही आपका आंसर हो जाएगा। तो किस में मिल रहे हैं? ऑप्शन ए में। तो option A is right answer. अगला सादृश्य पूरा करें। प्रकाश किससे निकलता है? बल्ब से। तो ध्वनि किससे निकलेगी? स्पीकर से। तो option B is right answer. अगला है दर्पण प्रतिबिंब ज्ञात कीजिए। तो एक ट्रायंगल बना लेते हैं। ट्रायंगल आपका दर्पण प्रतिबिंब में सेम रहेगा और अंदर ये ब्लैक वाला ट्रायंगल ये दूसरी तरफ चला जाएगा और ब्लैक हो जाएगा। तो ये ट्रायंगल किस में बन रहा है? ऑप्शन बी में बन रहा है। तो option B is right answer. अगला है वह विकल्प बताइए जो बाकियों से भिन्न है। तो एक एक ऑप्शन को चेक करते हैं हम लोग, कैसे करेंगे। पहला ऑप्शन है Q U S R. Q का कोड होता है सत्रह, यू का होता है इक्कीस, एस का होता है उन्नीस, आर का होता है अट्ठारह। तो सत्रह से इक्कीस बनाया आपका क्या हुआ? चार जोड़ा, और इक्कीस से उन्नीस बनाया तो आपका दो घट रहा है, उन्नीस से अठारह बना रहे हैं तो एक घट रहा है। ऑप्शन बी चेक करते हैं। बी का कोड होता है दो, एफ का होता है छः, डी का होता है चार और सी का होता है तीन। दो से छः बनाया आपका क्या हुआ? चार जोड़ा। छः से चार बनाया तो आपका दो घट रहा है, चार से तीन बना रहे तो एक घट रहा है। दो ऑप्शन आपके सेम हो गए। ऑप्शन सी चेक करते हैं। बी का कोड होता है इक्कीस, जेड का होता है छब्बीस। तो देखिए यहाँ पर हो गया पाँच जुड़ गया, तो आपका विषम हो जाएगा ऑप्शन सी। अगला दिए गए चित्रों में से उस चित्र का चयन कीजिए जो चित्र के अंतिम भाग के रूप में उपयुक्त है। तो अंदर देखिए ये वाला हम लोग आयत पूरा कर देते हैं। नीचे देखिए ब्लैक आपके क्या हैं, ब्लैक ब्लैक तीन जो हैं वो आपके पंचभुज हैं। ऊपर भी आपके पंचभुज हैं जिनकी डायरेक्शन एक दूसरे से ऊपर नीचे है। और यहाँ पर देखिए दो पंचभुज हैं तो ये इनकी डायरेक्शन नीचे है, तो यहाँ पर आपके ऊपर दो पंचभुज हो जाएंगे जिनकी डायरेक्शन ऊपर की तरफ हो जाएगी। तो एक बॉक्स बना लेते हैं सबसे पहले। ओके, तो यहाँ पर ऐसे बनेगा और दो पंचभुज आपके बन जाएंगे नुकला नुकला वाला आपका ऐसे हो जाएगा, ऐसे ऐसे, और एक आपका कैसे हो जाएगा, ऐसे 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 ऐसे, ये आपका बन जाएगा। तो ये आपका किस में बन रहा है। और देखिए, और आपके जो हैं आपके ये दो तीन करके आपके क्या हैं, आयत मान सकते हैं, ये भी आपके सेम हो जाएंगे तीन। और एक ये ट्रायंगल है, तो ये ट्रायंगल जो है ये नीचे आपका ऊपर की तरफ होगा ऐसे। तो ये फिगर आपका किस में बन रहा है, तो ये फिगर शायद आपका, हाँ ये ऑप्शन ए में बन रहा है। देखिए option A is right answer. अगला दी गई श्रृंखला में एक्स ज्ञात कीजिए। बारह से सोलह बनाए आपका क्या हो रहा है, चार जुड़ रहा है। सोलह से चौबीस बना रहे हैं आठ जुड़ रहा है। चौबीस से छत्तीस बना रहे हैं कितना जुड़ रहा है, बारह। अब देखिए चार और आठ के बीच है डिफरेंस चार का, बारह आठ और बारह के बीच है चार का, फिर आठ चार का डिफरेंस होगा सोलह आ जाएगा। इस सोलह को छत्तीस में जोड़ देंगे तो आपका आंसर आ जाएगा बावन। तो option B is right answer. अगला देखिए सादृश्य पूरा कीजिए। आर्किटेक्ट है ब्लूप्रिंट, तो संगीतकार का क्या होगा, तो इसका देखिए एक मंच हो सकता है, थोड़ा सा इसका हो जाएगा मंच, option C is right answer. तो गाइस आज के इस वीडियो में इतना ही। Thank you, धन्यवाद, आपका दिन शुभ रहे।